हेलो अस्सलाम वालेकुम। तो आज मेरा कुकिंग करने का बिल्कुल भी मूड नहीं था, तो आज मैंने पूरा दिन बस घर में बिता दिया। मतलब घर में नहीं बिताया, थोड़ा सा मैं बाहर भी गई थी क्योंकि काम था बहुत ज़रूरी, तो कुकिंग का भी मूड नहीं था मेरा। तो मैंने कहा लाओ थोड़ा सा गमले साफ़ किए जाएं, तो जो प्याज थी ना उसमें सागा निकल आया था, तो मैंने वो इसको खोद के अच्छे से गाड़ दिया। तो कई सारे गमले जो थे ना उसमें साइड में जगह रह गई थी, तो मैंने कहा लाओ उसी में गाड़ देती हूँ, उसके बाद फिर देखूँगी। मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा था, तो बाहर भी जाना था मुझे। तो जब हम बाहर गए थे ना तो एक होटल में भूख लग रही थी बहुत ज़्यादा, तो हम लोग ने वहाँ नान और छोले वगैरह मंगाए थे। ठीक था खाना, कोई काफ़ी ज़्यादा अच्छा खाना नहीं था, लेकिन लस्सी, हाँ लस्सी पीने में बहुत मज़ा आया हमें। और इसके बाद जब मैं घर आई वापस तो फिर चूल्हे के हाल थोड़े ख़राब थे, क्योंकि मैंने कुकिंग की थी एक दिन पहले वहाँ पर, और तो मैंने कहा लाओ इसको थोड़ा सही कर लिया जाए, तो मैंने वहाँ की साफ़ सफाई भी करनी शुरू कर दी। काफ़ी फैला हुआ था वहाँ पर, क्योंकि मैंने यहाँ पर बहुत अच्छी सी चीज़ें बनाई थी, तो वहाँ पे कोयला जो था वो रह गया था, और बगल वाले चूल्हे में से भी मैंने रोटी बनाई थी, तो वहाँ पे भी अच्छा खासा जो ऐश थी वो रह गई थी, तो मैंने सब साफ़ किया। उसके बाद फिर पूरे चूल्हे को अच्छे से पोत दिया मिट्टी लाकर। तो थोड़ी सी मिट्टी मुझे मिल गई थी, तो मैंने कहा जब कोई चीज़ यूज़ की है तो उसका ख्याल तो रखना ही पड़ेगा। तो मैंने पूरा चूल्हा जो था वो फिर से एक बार अच्छे से लीप दिया ताकि वो बहुत अच्छा सा लगे। उसके बाद मैंने और वानिया ने मिल के ड्राइंग बनाई थोड़ी सी अलीशा के लिए। अलीशा मेरी नीस है, तो उसके स्कूल को में ज़रूरत थी, तो मैंने और वानिया ने मिल के मैंने बना दिया और वानिया ने कलर उसमें कर दिया था। हम दोनों ने मिल के काफ़ी देर बैठ के टाइम स्पेंड किया और बातें की, और हम लोग ने ड्राइंग की, कलर किया। और इसके बाद फिर बीच बीच में हम लोग ने स्नैक्स भी खाए, कोल्ड ड्रिंक भी पी, थोड़ा सा एंजॉय भी किया, क्योंकि आज कोई कुकिंग की शूट नहीं थी मेरी, तो हम लोग ने बहुत सारी ड्राइंग बनाई। तो टाइम ज़्यादा बचा नहीं था। तो मेरी बहनें घर आई हुई हैं, तो मैंने कहा लाओ थोड़ी सी आज वो लोग कुकिंग कर रही थी, तो मैंने कहा आज मुझे टाइम फ्री मिल गया बिल्कुल, तो मैंने और वानिया ने मिल के ड्राइंग को कंप्लीट किया पूरा। और वानिया बहुत थक चुकी थी, बहुत ज़्यादा थक गई थी। उसने काफ़ी अच्छी ड्राइंग बनाई, बहुत अच्छे से कलर भी किया, शेडिंग कर रही थी। इसके बाद हम गए नीचे, और नीचे जब शहतूत का पेड़ लगाया था तो मुझे लग रहा था कि उसमें शहतूत नहीं निकलेंगे, लेकिन इसमें जब ये देखा ना तो बहुत खुशी हुई मुझे। और ये देखिए सागा, ये इसमें सागा अच्छा खासा बड़ा हो गया है। मैंने ये पहले लगा दिया था, मनी प्लांट के पेड़ में बहुत सारी जगह थी तो मैंने वो यहाँ पे उसको बो दिया था। और इसके बाद जब मैंने आलू का कॉर्नर देखा ना तो वहाँ पर थोड़ी सी घुइयाँ मुझे मिल गई, और घुइयाँ में हो रही थी बडिंग, तो मैं नीचे गई तो घर के पीछे की तरफ थोड़ी सी मिट्टी में जगह है, तो मैंने वहाँ पर थोड़ी सी घुइयाँ बो दी।
और यहाँ इसके बगल में मैंने बहुत सारे पेड़ लगाए हुए हैं थोड़ी थोड़ी सी जगह पे। तो अच्छी खासी घुइयाँ थी तो मैंने एक एक करके थोड़ी थोड़ी दूर पे इसको लगा दिया। अब इसमें से पत्ते निकल आएँगे, घुइयाँ भी निकलेगी। तो मैंने थोड़ा सा खोद की मिट्टी और उसको ढक दिया और ऊपर से थोड़ा सा पानी भी डाल दिया। तो gardening करना मुझे बहुत पसंद है और फ्री टाइम में जब मैं वीडियो नहीं शूट करती थी ना तो मैं gardening करती थी तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता था, बहुत अच्छा लगता था, रिलैक्स फील होता था मुझे। अब भी कर लेती हूँ, जब टाइम जब जब टाइम मिल जाता है तब तब कर लेती हूँ। तो ये लगाए हैं मैंने बहुत सारे मिर्च के पेड़, हरी मिर्च के पेड़ लगाए थे, लेके आई थी। और जब बगल में थोड़ी सी और जगह थी तो घुइयाँ वहाँ पे भी बो दी थी। और ये करी पत्ता का पेड़ मैंने लगाया हुआ था, तो नीचे नीचे का तो सारा मैंने यूज़ कर लिया, ऊपर ऊपर का रह गया है, अभी काफ़ी ये बड़ा हो जाएगा। और ये लगाए हैं मैंने बैगन, तो चार पांच पेड़ लाई थी मैं, लेकिन उसमें से सिर्फ दो तीन ज़िंदा रह गए। और ये नींबू का पेड़ और ये है अंगूर का पेड़, ये काफ़ी बड़ा हो चुका है, अभी इसकी पत्तियां झड़ जाएंगी, उसके बाद फिर इसमें अंगूर निकलेंगे। और ये है मेरा अमरूद का पेड़, जहाँ से मैं अमरूद तोड़ती हूँ। लेकिन ये जो शहतूत का पेड़ था ना, बहुत अच्छा लग रहा था मुझे। इसमें शहतूत, अब पता नहीं कौन वाले शहतूत आएंगे, हरे वाले, लाल वाले कि ग्रीनी वाले रहेंगे। और मुझे ज़रूरत थी थोड़ी सी इस सागे की, प्याज के सागे की, तो मैंने इसमें से तोड़ लिया था क्योंकि मुझे चाउमीन बनानी थी सबके लिए। तो बस घर में आप लगा सकते हैं। मैंने इसमें लगाया जिस जो आज मुझे काम में आप भी आ गया। तो इसकी पत्तियां मैंने तोड़ ली हैं, थोड़ी सी लहसुन की भी मैंने पत्तियां तोड़ ली। तो ये देखिए लहसुन मैंने उगा लिया था, तो लहसुन बहुत अच्छा लगता है, इसकी पत्तियां, इसकी चटनी जब बनाओ ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, इसकी बहुत अच्छा सा फ्लेवर एक आ जाता है। और अगर सिलबट्टे पे पीसो तो उसकी तो बात ही अलग हो जाती है। तो आज दिन में मैंने यही सब किया। होप you enjoy. अल्लाह हाफिज़।